साथियों, आज सुबह मैं यहां आ रहा था, तो एक दुखत खबर भी मिलीगी, आज मुलायमसी यादव जी का नीधन हो गया है मुलायमसी यादव जी, उनका जाना देश के लिए एक बहुत बड़ी च्छती है मुलायमसी जी के साथ बेरा नाता बड़ा विशेश प्रकार का रहा है जब हम दोनों मुख्यमंत्री के रूप में मिला करते थे बेबी और मैं भी दोनों के प्रती एक अपनत्व का भाव अनुभव करते थे और दो हजार चौदा में जब भारतिय जनता पार्टी ने चौदा के चुनाव के लिए मुझे प्रधान मंत्री पद के लिए आशिरवाद दिये तो मैंने विपक्ष में भी जो लोग थे जिन से मेरा पहले से परिचज था ऐसे कुछ महानुभावों को जो देश के वरिष्टर राज लेता थे राजनीती ग्रूप से हमारे विरोधी थे लेकिन उन सब को फोन करके आशिरवाद लेने का मैंने एक उपरकम किया था और मुझे आद है उस दिन मुलाहिम सिंग जी का वो आशिरवाद कुछ सला के दोशब्द वो आज भी मेरी अमानत है और मुलाहिम सिंग जी के विशेष्टा रही कि 2013 में मुझे उन्होंने जो आशिरवाद दिया था उसमें कभी भी उतार चड़ाव नहीं आने दिया घोर राजनिती की विरोधी बाते के बीच भी जब 2019 में पार्लामेंट का आखडी सत्र था पिछली लोगसभा का और सौंसद के अंदर मुलाहिम सिंग जी जैसे बरिष्ट नेता उन्होंने खड़े होकर के पार्लामेंट में जो बात बताई थी वही देश के किसी भी राजनिती कारकरता के जीवन में बहत बड़ा आशिरवाद होता है उन्होंने सौंसद में खड़े होकर के कहा था कोई लाग लगबेगेट के बीना कहा था राजनितिक आटा पाटा के खेल के बिना कहा था उन्होंने कहा था मोदी जी सबको साथ ले करके चलते हैं और इसलिए मुर्जे पक्का विश्वास है कि वो 2019 में फिर से चुनकर के देश के प्रधान मंत्री बनेंगे कितना बड़ा दिल होगा जो मुझे जब तक जिवित रहे जब भी मोका मिला उनके आशिरबाद मिलते रहे मैं आज आदर्निय मुला एमसींजी को गुजराज की इस धर्ती से मान नर्बदा के तड़ से उनको आदर पुरवक भाव बिनी स्थर धान्जली देता हूँ मैं इश्वर से प्रासना करता हूँ उनके परिवार उनके समर्थकों को ये दूख सहने की शक्ती दे प्रासना करता हूँ